नमस्कार, SME एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। मोदी सरकार ने तीसरे टर्म के लिए चार्ज ले लिया है। 10 साल की फुल मेजॉरिटी के बाद ये कोएलिशन सरकार का दौर है। MSME इंडस्ट्री की इस नई सरकार से आखिर कैसी उम्मीदें हैं, आज हम इसी को जानने की कोशिश करेंगे। हमें इस खास सेशन के लिए ज्वाइन कर रहे हैं अनिल भारद्वाज, सेक्रेटरी जनरल फिस्मे। साथ ही मौजूद हैं Mukesh Mohan Gupta, president chamber of Indian micro small and medium enterprises CIMSME। आप दोनों का शुक्रिया, thank you. आइए बातचीत को शुरू करते हैं अनिल जी के साथ। अनिल जी, modi 3.0 अपनी नई पारी के लिए तैयार है। इकोनॉमी और रिफॉर्म्स के लिए आखिर कोएलिशन सरकार के क्या मायने होंगे, आपका क्या मानना है?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा चेंज आपको अनुभव होगा ग्राउंड पर। कुछ रेस्ट्रेंट्स तो ऑब्वियस है, लेकिन मुझे उसकी पॉजिटिव साइड भी जो दिखाई देती है वो ये है कि सरकार ज़्यादा कंसल्टेटिव होगी, उसके अंदर ज़्यादा रेडीनेस होगी कि ग्राउंड से जो फीडबैक आ रहा है उसको सुना जाए। मंत्रियों को भी ये हिदायत होगी कि वो लोगों से मिलें, जानें, ज़्यादा ओपन हो। तो कुल मिला के मुझे लगता है इसका कोई बहुत ऐसा कोई नेगेटिव इम्पैक्ट मैं नहीं देखता, और यदि कुछ है तो हो सकता है कि पॉजिटिव इम्पैक्ट ही हो। और MSME जैसे सेगमेंट जो आमतौर पर बहुत प्रायोरिटी में नहीं रहते, हो सकता है कि जब कंसल्टेशन के प्रोसेस में सरकार रहती है तो वो ज़्यादा उनको सुनने के लिए आतुर हो या एक तरह से इंक्लाइंड हो।
अनिल जी, क्या आपको लगता है कि कोएलिशन में बिग बैंग रिफॉर्म्स पर आगे बढ़ना उतना आसान नहीं होगा? दरअसल ग्लोबल उठापटक के बीच भारत एक ब्राइट स्पॉट है। ऐसे में आप नई सरकार से कैसे सिग्नल्स, डायरेक्शन की उम्मीद कर रहे हैं?
देखिए, ऐसा बहुत लोग मान रहे हैं कि कोएलिशन के आने से जो सरकार के कड़े फैसले लेने की या बिग रिफॉर्म्स करने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी। मैं इसको ब्लैक एंड व्हाइट की तरह से नहीं देखता। तो मेरा ऐसा मानना है कि इस बात से बहुत फर्क नहीं पड़ेगा कि कोएलिशन है या सिंगल पार्टी गवर्नमेंट की सरकार है। जो चीज़ तय करेगी कि आप क्या करेंगे या नहीं करेंगे, पहली चीज़ है कि आपको क्लैरिटी हो कि आप करना क्या चाहते हैं, उसमें आपका कन्विक्शन हो, विश्वास हो, और फिर दूसरे उसके लिए एक ग्राउंड प्रिपेयर करने की ज़रूरत होती है। तो हमने ये देखा कि पिछले दो टर्म्स में मोदी जी की सरकार तो बहुत पावरफुल सरकार रही और उन्होंने जीएसटी जैसा बहुत हिस्टोरिक डिसीजन भी लिया, पर जीएसटी को लागू करने से पहले देश ने 10-15 साल का एक डिबेट देखा, फिर वो अल्टीमेटली कल्मिनेट हुआ एक डिसीजन में। लेकिन यही सरकार जो कि एक सिंगल पार्टी की बहुत मजबूत सरकार थी, वो एग्रीकल्चर के रिफॉर्म्स नहीं करवा पाई। तो मेरा कहने का मतलब है कि इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं देखना चाहिए। मेरे ख्याल से इससे जो लेसन लेने की जरूरत है कि हमें कन्विक्शन हो और हम उसके लिए ग्राउंड तैयार करें, लोगों से कंसल्ट करें, उनको एक तरह से इसके लिए तैयार करें।
मुकेश जी, जहां तक 2047 तक विकसित भारत की बात है, MSME इंडस्ट्री कैसे रोड मैप की उम्मीद कर रही है modi 3.0 से?
सौरभ जी देखिए, मेरा मानना यह है कि जो गति चल रही थी, जिस गति से हम चल रहे थे, जिस तरह से हम भारत जो है वो पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में हम पहुंच गए थे, मुझे लगता है कि वो गति, उसमें कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। ये कोई कोलिजन गवर्नमेंट मैं समझता ही नहीं हूँ इसको, क्योंकि जो इकोनॉमी है उसके लिए चाहे कोई भी सरकार हो, सबकी मैं समझता हूँ कि प्राथमिकता यही होगी कि हमारा देश, जैसे आपने कहा कि 2047 तक एक पूर्ण विकसित देश के रूप में जाना जाए, हम तीसरी अर्थव्यवस्था के रूप में हम जाने जाएं। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो हमारा निरंतर प्रयास जो चल रहा था पिछले 10 वर्षों से, उसमें कोई भी जरा सा भी कोई गैप आने की कोई संभावना है। मैं तो बिल्कुल ये मानता हूं कि जो सतत प्रयत्न चल रहे थे पिछले 10 सालों में, शायद आगे आने वाले 5 या 10 साल भी वही प्रयत्न आगे चलते रहेंगे और ये जो सरकार है ये पूरी तरह से एक मजबूत सरकार के रूप में काम करेगी, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।
Mukesh ji, India 5th largest economy है और माना जा रहा है कि 2025 तक हम जापान को ओवरटेक कर 4th largest economy बन सकते हैं। ऐसे में मैन्युफैक्चरिंग की भूमिका खास रहने वाली है। इसमें बड़ी संख्या में MSMEs हैं। आपका क्या आंकलन है मैन्युफैक्चरिंग को लेकर?
मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में मैं समझता हूँ सौरभ जी, सरकार का बहुत ज़्यादा ध्यान है। एक खास तौर से एक सरकार की एक स्कीम के बारे में यहाँ पर मैं जरूर मेंशन करना चाहूँगा। एक सरकार एक स्कीम लेकर आई है, zero effect zero defect, Z certificate. ये अभी आज के दिन में केवल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को दिया जा रहा है। इस सर्टिफिकेट के द्वारा सरकार ये सर्टिफाई कर कर दे रही है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को कि देखिए, हम ये अगर आप अपना मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ठीक तरह से रखेंगे तो हम आपको ये सर्टिफिकेट देंगे कि आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग है, प्रोडक्ट है, वो डिफेक्ट फ्री है और जो मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस है उससे कोई भी एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट नहीं हो रहा एडवर्सली, क्योंकि हम नेट जीरो की बात कर रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सदा से बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर रहा है। आगे आने वाले समय में भी मैं समझता हूं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है हमारे देश को विकसित देश की श्रेणी में ले जाने के लिए या हमारे देश को थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनाने के लिए। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, सर्विस सेक्टर तो खैर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है हमारे देश की जीडीपी में, बट आने वाले समय में बहुत सारी स्कीम आई हैं, जैसे पीएलआई स्कीम है, ये जेड सर्टिफिकेशन की स्कीम है। मैं समझता हूँ कि इनके द्वारा भारत की जो मैन्युफैक्चरिंग की जो गति है वो तीव्र गति से आगे बढ़ने वाली है।
अनिल जी, इस दौर में आप रिफॉर्म्स पर क्या कहना चाहेंगे? लैंड लेबर रिफॉर्म्स पर क्या ये राह मुश्किल रहने वाली है?
लेबर रिफॉर्म्स बहुत ही ट्रिकी इशू है। हालांकि आज भारत की अर्थव्यवस्था को लेबर रिफॉर्म्स को सबसे ज्यादा करने की जरूरत यदि किसी चीज की है वो लेबर रिफॉर्म्स की है। लगभग सारा ही तंत्र जो है वो झूठ पर आधारित है। कितने आदमी अनएम्प्लॉयड है इसका मालूम नहीं है, कितने एम्प्लॉयड है इसका मालूम नहीं है, क्योंकि मैसिव अंडर रिपोर्टिंग है। और अंडर रिपोर्टिंग का कारण है कि चाहे मिनिमम वेजेस हो, चाहे social security, ESI, provident fund हो, ग्रेचुटी हो, इन सब का जो बोझ है वो भारत जैसी अभी बहुत ही डेवलपिंग करती हुई अर्थव्यवस्था नहीं संभाल सकती। ये सोशल सिक्योरिटी 30% के और 35% के आसपास तो डेवलप्ड कंट्रीज में है। तो हम यदि डेवलप्ड कंट्रीज की सुविधाएं ये चाहें कि जो कि गरीब देश है वो भी निर्वाह कर पाए, वो संभव नहीं। सरकार दे सकती है, पर प्राइवेट एंटरप्राइज जो कि ग्लोबल कंपटीशन फेस कर रहा है उसके लिए तो ये बहुत मुश्किल होगा। वहां पर भी सरकार को पहल करनी होगी यदि वो चाहते हैं तो। जैसे कि सोशल सिक्योरिटी पर्टिकुलरली जो मेडिकल इंश्योरेंस है उसके केस में सरकार ने किया और बड़ी पहल की, आयुष्मान भारत के डिफरेंट सेगमेंट्स के जो स्कीम्स लेके आए हैं। तो ऐसा भी कर सकते हैं कि माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस के अंदर जो आदमी काम करते हैं, बनिस्बत इसके कि उन पर ESI का बोझ डाले, वो काम सरकार अपने हिस्से ले ले। वो वैसे भी कर ही रही है। MSME में तो 10-15% लोग, 20% लोग एम्प्लॉय होंगे फॉर्मल सेक्टर में। तो मेरा कहने का मतलब है लेबर रिफॉर्म्स को थोड़ा सा दूसरे ढंग से देखने की जरूरत है। उसमें भी ट्रैक्शन कोएलिशन की वजह से मुझे बहुत मुश्किल लगता है।
मुकेश जी, इस दौर में जैसे MSMEs नए मौकों के लिए आगे बढ़ते हैं, सस्टेनेबिलिटी पर जोर देना जरूरी होगा। आप ग्रीन ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए कैसा जोर देखते हैं? साथ ही गिफ्ट, स्पाइस जैसी स्कीम्स पर क्या राय रखते हैं? MSMEs में एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रैक्टिसेस और सर्कुलर इकोनॉमी के नजरिए से।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए जो इनोवेशन है वो तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जो ग्रीन इकोनॉमी की बात की आपने, दो स्कीम्स की आपने बात की, ये देखिए दो स्कीम जो है, रैंप एक स्कीम अनाउंस की थी सरकार ने, उस रैंप के अंतर्गत ये दो स्कीम सरकार ने अनाउंस की हैं, सर्कुलर इकोनॉमी के लिए, सर्कुलर प्रोडक्शन के लिए और साथ में ये जो ग्रीन एनवायरनमेंट के लिए। पहली बार बहुत दिनों बाद एक MSME sector की एक रिक्वायरमेंट थी, एक डिमांड थी कि credit link capital subsidy scheme जो बंद कर दी गई थी काफ़ी समय से, जहां पर 15% की क्रेडिट सब्सिडी दी जा रही थी कैपिटल इन्वेस्टमेंट पर, वो अब इन स्कीम के द्वारा से दोबारा से लाई गई है। जो प्लांट एंड मशीनरी है वो नई नई टेक्नोलॉजी लेकर आए। मैं समझता हूँ कि ये अब MSME की अभी तक जो हम देखते थे कि वो टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन में या इनोवेशन में थोड़े शायद पीछे चल रहे थे, और यही वजह थी कि जो उनके प्रोडक्ट हैं उनकी उतनी डिमांड नहीं हो पाती थी, वो उतना ग्रोथ नहीं कर पाते थे। लेकिन सरकार का ध्यान इस ओर मैं समझता हूँ कि पूरी तरह से है, इसीलिए इस रैंप के अंतर्गत ये दो स्कीम सरकार लेकर आई है। अब ये open network for digital commerce यानी ONDC मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही बड़ी एक स्कीम लेकर आई है सरकार, जैसे UPI की तरह मैं इसको मानता हूँ, समझता हूँ। इससे मैं समझता हूँ कि जो मार्केटिंग की जो समस्या है और ख़ास तौर से ई कॉमर्स डिजिटल मार्केटिंग की समस्या है, वो सरकार के द्वारा बहुत ही कम कमीशन पर, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट समझ लीजिए एक तरह से बिल्कुल Saurabh ji, e commerce website मिल रही है 2 दिन के अंदर अंदर ये MSMEs की। तो ये ऐसी न जाने कितनी स्कीम्स हैं जो सरकार लेकर आ रही है। सिंगल विंडो स्कीम का एक पोर्टल बना दिया गया है, उसके लिए भी सरकार, तो मैं समझता हूँ कि आने वाले 100 दिन में हम लोग कुछ बड़े बड़े कुछ ऐसे कुछ हम देखेंगे स्कीम्स के बारे में, या कुछ ऐसी बहुत सारी अनाउंसमेंट हम देखने वाले हैं जो MSME sector के लिए खास तौर से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है।
अनिल जी, बजट 2023 में MSMEs की पेमेंट्स को सेक्शन 43B के एम्बिट में लाया गया। मकसद तो स्मॉल बिजनेसेस को सपोर्ट करने का था, लेकिन ग्राउंड पर इंडस्ट्री को इसको लेकर कई इश्यूज रहे हैं। नई सरकार से इस फ्रंट पर क्या उम्मीद करते हैं?
देखिए, जहां तक 43B का यदि आप बिल्कुल फैक्चुअली देखें तो ये एक बहुत अच्छा प्रोविजन है और इसके दूरगामी प्रभाव जो है भारत की जो कॉमर्शियल प्रैक्टिसेस है, भारत में जो जिसको बिजनेस जैसे रन करता है उस पर प्रभाव पड़ेगा और दूरगामी पॉजिटिव प्रभाव पड़ेगा। जहां तक सवाल है एडजस्टमेंट के दौरान कुछ सेक्टर्स को दिक्कत का, जिसमें खासतौर पर ट्रेडर्स हैं, जैसे कि गुजरात के अंदर सूरत में गारमेंट के ट्रेडर्स हैं या कुछ और जगह भी ट्रेडर्स की वजह से दिक्कत आई है, जो मैन्युफैक्चरर से सामान लेते हैं और फिर अल्टीमेटली उसको, यानी कि एक तरह के डिस्ट्रीब्यूटर कह लीजिए उनको या बड़े ट्रेडर्स कह लीजिए, तो वो 45 डेज में पेमेंट देने में असमर्थ पा रहे हैं। वहां पर आमतौर पर साइकिल 60 डेज, 180 डेज या कभी-कभी ऐसा रहता है कि बिक गया तो ले लिया वरना तो वापस ले जाओ जैसा हिसाब रहता है। ये जो अभी चलने वाली जो व्यवस्था है ये मैन्युफैक्चरर्स के लिए बिल्कुल भी हित में नहीं है, ये ट्रेडर्स की हित की व्यवस्था है। तो 43B का यदि थोड़ा बहुत विरोध कहीं है तो वो ट्रेडर्स में ही है। जहां तक भी जो किसी भी सप्लाई चेन का पार्ट है, B2B काम कर रहे हैं, उनमें से तो 99% जो हमारे मेंबर्स भी हैं वो 43B के पक्ष में है। एडजस्टमेंट का जैसे सवाल है कि 45 दिन के अंदर पेमेंट करना है, लेकिन धीरे धीरे एक तरह का डिसिप्लिन कॉमर्शियल प्रैक्टिसेस में आ रहा है, इसको हमें होने देना चाहिए। ये मैन्युफैक्चरर के पक्ष की चीज है, मैन्युफैक्चरर्स के हित में है ये।
अनिल जी, यानी आपका मानना है कि ये मैन्युफैक्चरर्स के पक्ष में है और इससे कमर्शियल प्रैक्टिसेस में डिसिप्लिन आएगा। Mukesh ji, delayed payments industry की बड़ी चुनौतियों में शामिल रही है और इसमें बड़ी रकम स्टक अप है, तो आखिर इस राह पर कैसे आगे बढ़ना सही रहेगा, आपका क्या मानना है?
देखिए, ये जो क्रांतिकारी कदम सरकार ने उठाया था 43BH, मैं समझता हूँ कि ये जो MSMEs हैं उनकी डिलेड पेमेंट की समस्या का एक बहुत ही एक अच्छा और व्यापक प्रभाव पड़ने वाला एक कदम है और इसको MSMEs को सबको स्वागत करना चाहिए। हमने भी सरकार से बहुत इसके बारे में हमने रिक्वेस्ट की थी कि आप ये जो डिलेड पेमेंट की समस्या है इसका कुछ समाधान निकालिए, क्योंकि अभी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया कि 10 लाख करोड़ रुपए MSMEs का स्टकअप है लार्ज कॉर्पोरेट पर, गवर्नमेंट्स के साथ या फिर PSUs में। अगर ये 10 लाख करोड़ रुपए MSMEs को मिल जाए समय से 45 डेज के अंदर अंदर, तो मैं समझता हूँ कि ये जो MSMEs हैं इनको हम जो बैंक के आगे पीछे चक्कर काटते रहते हैं कि भैया लोन दे दो, लोन दे दो, वो सब चक्कर काटने की समस्या हमें नहीं रहेगी। 10 लाख करोड़ रुपए बहुत बड़ा अमाउंट होता है। तो आखिर इसका समाधान क्या है? देखिए, MSMEs हैं उनको डर ये रहा, और ख़ास तौर से जो उनके बड़े लार्ज सप्लायर्स थे, कुछ सप्लायर्स की तरफ से शायद उनको ये कहा गया कि अगर आपके पास आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन है तो हम आपको ऑर्डर नहीं देंगे, या तो आप अपना उद्यम रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा लीजिए, नहीं तो भाई हम किसी दूसरे MSME से जिसके पास अपना उद्यम रजिस्ट्रेशन नहीं होगा उनसे हम ये सप्लाई ले लेंगे। उद्यम रजिस्ट्रेशन को मैंडेटरी कर दे। लेकिन जब ये मैंडेटरी हो जाएगा, सबके पास जितने भी MSME हैं सबके पास अपना ये उद्यम रजिस्ट्रेशन होगा, तब मैं समझता हूं कि किसी को कोई समस्या नहीं आएगी। जो बायर हैं हमारे, उनको फिर चाहे वो ए से खरीदे या बी से खरीदे, सबका जो पेमेंट है 45 डेज में करना होगा। जो भी आप बिजनेस करोगे आज के दिन में, देखिए चाहे मैन्युफैक्चरिंग है या सर्विस है या फिर वो ट्रेडर्स हैं, चाहे ये ट्रेडर्स को 43 BH का बेनिफिट नहीं है, लेकिन फिर भी उनको MSME का रजिस्ट्रेशन तो आज वो करा सकते हैं। मुझे लगता है कि जो MSMEs हैं उनको जागरूक होना चाहिए। शायद कुछ अवेयरनेस की प्रॉब्लम रही, वो सही तरह से समझ नहीं पाए, और जो शायद जो हमारे जो लार्ज कॉर्पोरेट्स हैं, बड़े जो बिजनेसेस हैं, गवर्नमेंट PSUs हैं, मेरी उनसे भी हाथ जोड़कर भैया विनती है कि प्लीज़ आप MSMEs को ये मत कहिए कि आप अपना उद्यम रजिस्ट्रेशन सरेंडर करिए तभी हम आपको ऑर्डर देंगे। और सरकार से मेरी विनती है कि आप प्लीज़ इस उद्यम रजिस्ट्रेशन को मैंडेटरी कर दीजिए। हर किसी बिजनेस के पास ये MSME का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और अब तो डेफिनेशन इतनी बड़ी हो गई है कि 250 करोड़ तक के जो बिजनेसेस हैं, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, सर्विस हो या ट्रेडर हो, सबको अपना उद्यम रजिस्ट्रेशन लेना है।
मुकेश जी, यानी आपके मुताबिक उद्यम सब कैटेगरीज के लिए मैंडेटरी कर दिया जाए। वैसे इससे डेटा भी जनरेट होगा जो काफी हेल्पफुल होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अनिल जी, आप जीएसटी के सिंप्लीफिकेशन पर क्या कहना चाहेंगे? इंडस्ट्री इस इशू को रेज करती रहती है।
तीन बातें आवश्यक है। पहली तो बात है कि जितने कम से कम स्लैब हो उतना अच्छा है, 2 स्लैब हो आइडियल है, और एक लगभग 80% के करीब जो स्लैब हो या 90% वो एक स्लैब हो, चाहे उसे आप 12% कर लीजिए या आप 14% कर दीजिए, जो भी है, I think 12% would be good enough. तो वो लाइफ को बहुत आसान बनाता है और उसमें चोरी की समस्याएं भी कम होती है, कंप्लायंस की कॉस्ट कम होती है। जो फिस्मे का मानना है कि जो ई कॉमर्स है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इमर्ज करती हुई सेगमेंट है और उसमें यदि आप सप्लायर हैं, खासकर MSMEs, उनको बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना है। उसमें दिक्कत यह है कि यदि आप 6 स्टेट्स में आपका सामान बिक रहा है तो टैक्स अथॉरिटीज के हिसाब से उन 6 के 6 जगह पर आपका रजिस्ट्रेशन दरकार है। वहां पर आपको आदमी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो लोकल अथॉरिटीज को जवाबदेह होगा और वहां पर कंप्लायंसेस फाइल करनी पड़ेगी। एक छोटी इंडस्ट्री के लिए, स्मॉल इंडस्ट्री के लिए ये तो बेहद मुश्किल काम है।
मुकेश जी, इस डिजिटल दौर में आप फॉर्मल फाइनेंसिंग पर क्या बताएंगे? कैश फ्लो बेस्ड लेंडिंग जैसे मॉडल नई संभावनाएं खोल रहे हैं।
जो हमारे MSMEs हैं उनके पास IPO का अभी बड़ा लिमिटेड स्कोप है। BSE और NSE दोनों ने SME exchange अपने शुरू किए हैं, लेकिन अभी कितने 500-700 कुल जो कंपनीज हैं वो रजिस्टर्ड हुई हैं। जो हम बात करते हैं कि 6 करोड़ से ज़्यादा हमारी MSMEs हैं। तो हमारे पास जो ऑप्शन एक रहता है वो रहता है केवल एक डेट का रहता है। अधिकतर जो MSMEs हैं उनमें से भी अगर हम 90% MSMEs को फॉर्मल सेक्टर से फाइनेंस नहीं दे पाए तो ये हमारी शायद कहीं ना कहीं बहुत ही बड़ी चूक है और इस पर हमें ध्यान देना चाहिए। हम ये कर दें कि जितने भी लोन एप्लीकेशन हैं उनका जो ओरिजिनेशन है वो केवल और केवल ऑनलाइन होना चाहिए, यानी ऑफलाइन लोन एप्लीकेशन, मैं तो इसका काफ़ी बड़ा पक्षधर हूँ कि ऑफलाइन लोन एप्लीकेशन भैया किसी भी हालत में नहीं होनी चाहिए। जो लोन एप्लीकेशन एक बार हम ऑनलाइन सबमिट कर दें उसकी ट्रैकिंग का हमारे पास एक पूरा साधन होना चाहिए, यानी मैं देख सकूं एक लोन एप्लीकेशन जब मैं सबमिट करता हूं ऑनलाइन, उसके बाद मैं देख सकूं कि भाई अगर बैंक ने मुझसे कोई रिक्वायरमेंट मांगी है, कोई डॉक्यूमेंट मांगे हैं तो ठीक है, मेरे एंड पे पेंडिंग है, मुझे अपनी गलती भी पता होना चाहिए, लेकिन ये पता होना चाहिए कि मेरा इंस्पेक्शन कब हो रहा है, मेरे लिए लीगल डॉक्यूमेंटेशन अगर है तो वो कब हो रहे हैं, मेरी वैल्यूएशन कब हो रही है, मेरे जो रिकमेंडेशन है वो एक ब्रांच से दूसरे ऑफिस में कब गई है, दूसरे रीजनल ऑफिस में या हेड ऑफिस में या जोनल ऑफिस में कितने दिनों से मेरा केस पेंडिंग है। ये अगर साधन हो जाए मेरे ख्याल तो बहुत इंपॉर्टेंट। अधिकतर MSMEs की जो बैलेंस शीट है ना वो शायद लेंडिंग के लिए एलिजिबल नहीं होती, कहीं पर कुछ रेशोज गड़बड़ हो जाती हैं, उनको जो रेटिंग है वो रेटिंग सही नहीं मिल पाती क्योंकि जो रेटिंग का क्राइटेरिया है वो छोटे बड़े सबके लिए एक सा है, तो वो इन्वेस्टेबल ग्रेड में नहीं आ पाते कई बार BBB में। उनके जो करंट रेशो है, total outside liabilities, total net worth की जो रेशो है, डेट इक्विटी रेशो है, जाने अनजाने उनसे गड़बड़ हो जाती है, वो अपना पैसा लगाते हैं कैपिटल की जगह अनसिक्योर्ड लोन में लगाते हैं। आज के दिन में मैं समझता हूं कि ये बैलेंस शीट वैलेंस शीट लेने की भैया कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ आपके पास है। देखिए GST में पूरी टर्नओवर आपके पास है, सिबिल के द्वारा आप हमारा देख सकते हैं कि भाई हमारे जो पुराने ट्रैक रिकॉर्ड हैं वो क्या हैं, हमारा जो बैंक स्टेटमेंट है उसके द्वारा देख सकते हैं आप, एकदम तैयार सॉफ्टवेयर्स हैं कि आप पता चला सकते हैं कि कोई चेक बाउंस होता है या नहीं होता, हम अपनी EMI time से देते हैं या नहीं देते हैं, क्या हमारे ट्रांजेक्शन है, हमारी जो टर्नओवर है वो पूरी अकाउंट के थ्रू रूट होती है नहीं होती है। तो जब तक हम कैश फ्लो बेस्ड लेंडिंग में नहीं जाएंगे, जो हम धीरे धीरे जा रहे हैं, मैंने देखा है सभी बैंक्स को आगे आना चाहिए और digital lending, cash flow based lending में जाना चाहिए।
आप देख रहे हैं SME express. Break का समय है, जल्द लौटते हैं।
Welcome back, आप देख रहे हैं SME एक्सप्रेस। आज जानने की कोशिश MSME इंडस्ट्री क्या मांगे modi 3.0 से। हमारे साथ मौजूद हैं अनिल भारद्वाज और मुकेश मोहन गुप्ता। आइए आगे बढ़ते हैं। अनिल जी, MSMEs को लेकर कई तरह की स्कीम्स हैं, पर उद्यमियों को इनके बारे में लिमिटेड जानकारी है और जिन स्कीम्स के बारे में पता है उसको अवेल करने में हैंड होल्डिंग की उम्मीद करते हैं। इसको कैसे एड्रेस किया जाए ताकि MSME मौजूदा स्कीम्स का एडवांटेज ले सकें?
सरकार की मंशा भी है, सरकार ने पैसे भी दे दिए हैं, स्कीम भी बन गई है, लेकिन फायदा किसी को नहीं हो रहा है या बहुत कम लोगों को हो पा रहा है। तो ये निश्चित रूप से सोचने की जरूरत है कि वजह क्या है। हमें लगता है कि 2-3 वजह है। पहली वजह तो ये कि बहुत ज्यादा नंबर है स्कीम्स का, इतनी स्कीम्स की आवश्यकता नहीं है, नंबर कम होना चाहिए और लेकिन उसमें डेप्थ होनी चाहिए। डेप्थ दोनों तरीके से होनी चाहिए कि एक तो जो आउटले है वो ज्यादा हो और उसमें एक तरह की ट्रांसपेरेंसी हो कि इतने दिन तक 10 साल के लिए है ये। और दूसरी चीज ये है कि उसको इम्प्लीमेंट करने का जो व्यवस्था है वो अलग हो, वो सरकारी जो हमारा जो मिनिस्ट्रीज है उस तंत्र से अलग हो। मुख्य रूप से देखें तो SMEs को 3 तरह की रिक्वायरमेंट है हेल्प की जहां जरूरत पड़ती है। उसे क्रेडिट गारंटी चाहिए फाइनेंस के लिए, उसको मार्केट एक्सेस करने के लिए सपोर्ट चाहिए, ट्रेड फेयर में पार्टिसिपेशन है या एडवर्टीजमेंट है या इस तरह की कोई भी चीज के लिए जो आप सहायता कर सकें। लार्ज इंडस्ट्री से उसका लिंकेज कराने के लिए जो व्यवस्थाएं हैं वो एक तरह से मार्केटिंग की जो सपोर्ट है। और तीसरी टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन के लिए फंड्स की व्यवस्था हो जिसमें इंटरेस्ट रेट कम हो, उसको चाहे सब्सिडाइज करें या उसकी कोई और व्यवस्था निकालें। यही मुख्य 3 चीजें हैं। इसके अलावा बाकी चीजें छोटी छोटी तो 50 जो स्कीम्स है उसकी आवश्यकता नहीं है, वो तो इंडस्ट्री अपने आप भी कर सकती है, पर इन 3 चीजों का उसके पास में आमतौर पर हल नहीं होता।
मुकेश जी, आप MSME मित्रा के जरिए MSMEs को सपोर्ट कर रहे हैं, इस पर चलते हुए बता सकें।
ये जो MSME मित्र हैं ये ऐसे काम करते हैं कि ये MSMEs के पास जाते हैं और अभी हमने इनकी पूरी ड्रेस बना दी है, ऑफिशियल ड्रेस में जाते हैं, इनके पास अपना आइडेंटिटी कार्ड है, इनके पास अपना विजिटिंग कार्ड है, इनके पास अब हमने एक MSME helpline का एक मोबाइल फोन पर ऐप भी लॉन्च कर दिया है जो अभी आज ऑन एंड्रॉयड पर है। ये जाते हैं MSMEs के पास, अपना जो ऐप है उसको खोलते हैं, वहां पर MSMEs को जितनी भी हैंड होल्डिंग सपोर्ट चाहिए होती है देते हैं। इसकी ब्यूटी ये है सौरभ जी कि ये जो MSME मित्र जाएंगे जब MSMEs के पास, पूरी उनको स्कीम समझाएंगे, ना केवल स्कीम समझाते हैं बल्कि उनको जो भी फैसिलिटीज हैं वो उनको दिलाते हैं, जैसे जेट का सर्टिफिकेट कराते हैं, ONDC का रजिस्ट्रेशन कराते हैं। अब हमने इसमें इवन इंश्योरेंस के लिए भी उनको कहा है कि अगर किसी को इंश्योरेंस है तो वो भी वहाँ सब सेवाएं दे सकते हैं। जितनी लोन स्कीम्स है वो वहाँ पर दिला रहे हैं।
SME एक्सप्रेस की इस पेशकश में इतना ही। इस सेशन में हमने जानने की कोशिश की MSME इंडस्ट्री की modi 3.0 से उम्मीदें।
पार्टिसिपेट करने और इंडस्ट्री की बात रखने के लिए अनिल भारद्वाज, सेक्रेटरी जनरल फिस्मे, और मुकेश मोहन गुप्ता, प्रेसिडेंट CI MSME, आप दोनों का शुक्रिया। Thank you. अगले सेशन में नई थीम के साथ मुलाकात करते हैं। फिलहाल नमस्कार।